territorial army, जिसको टेरियर्स के नाम से भी जानते हैं, इंडियन आर्मी की वॉलंटियर रिजर्व फोर्स है। territorial army डिफेंस मिनिस्ट्री के अंडर आती है। अगर हम सिंपल लैंग्वेज में समझें कि कौन पर्सन जो है वो territorial army को ज्वाइन कर सकता है, 18 to 42 years Indian male citizen जो सेल्फ एम्प्लॉयमेंट में है या फिर सिविलियन प्रोफेशन में है, अगर वो चाहते हैं कि वो अपनी जॉब के साथ में आर्मी का भी पार्ट बने तो वो territorial army को ज्वाइन कर सकते हैं। इंडियन सिक्योरिटी की जब बात आती है तो इंडियन आर्मी के बाद में सेकंड लाइन के रूप में जाना जाता है territorial army को। जो भी लोग territorial army में शामिल होते हैं उनको every year two to three months उनकी ट्रेनिंग होती है ताकि एक बैकअप के रूप में इंडियन आर्मी के एक बैकअप के रूप में तैयार किया जा सके कि जब भी सर्कमस्टेंसेज ऐसी क्रिएट हों कि हमें एक्स्ट्रा में इंडियन आर्मी की ज़रूरत है तो territorial army का मेन इंडियन आर्मी में इंक्लूजन किया जा सके। और अदर रोल्स एंड रिस्पॉन्सिबिलिटी की territorial army की अगर हम बात करें कि जो भी हमारी इंडियन आर्मी है उसकी स्टैटिक जॉब जो होती है उसको रिलीव करने के लिए या फिर कोई, कोई नेचुरल कैलेमिटी जैसे इश्यूज क्रिएट होते हैं, कोई कंस्ट्रक्शन एक्टिविटी है वहाँ पर इंडियन आर्मी का रोल है तो उनको रिलीफ देने के लिए territorial army का वहाँ पर इंक्लूजन किया जा सकता है। तो ये तो हो गई territorial army से रिलेटेड बेसिक फैक्ट्स। अगर हम सिंपल लैंग्वेज में समझें तो part time commitment territorial army का एंड फुल टाइम ऑनर। अब बात कर लेते हैं कि territorial army का मोटो क्या है। territorial army का मोटो है सावधानी व शूरता, मीन्स विजिलेंस एंड वैल्यूर। अब हिस्ट्री की बात करते हैं कि territorial army किस तरीके से एग्जिस्टेंस में आया। तो जब हमारे ऊपर ब्रिटिशर्स का रूल था, उन्होंने सबसे पहले 1917 में जो territorial army है उसको इंडियन डिफेंस फोर्स के नाम से एस्टेब्लिश किया। 1920 तक सेम नेम से ये रेगुलर चलता रहा। फिर 1920 में उन्होंने नेम चेंज कर दिया इसका और इंडियन टेरिटोरियल फोर्स के नाम से इसको एस्टेब्लिश किया और फिर 1948 तक ये रेगुलर इसी नेम से चलता रहा। आफ्टर इंडिपेंडेंस की अगर हम बात करें तो 1949 में मीन्स नाइन्थ अक्टूबर 1949 को हमारे इंडिपेंडेंट इंडिया के first governor general C Rajagopalachari जो हैं उन्होंने इसका इनॉग्रेशन किया territorial army के नाम से और तब से लेकर के अब तक इसको territorial army के नाम से ही जानते हैं। ओके, और हर साल नाइन्थ अक्टूबर को टेरिटोरियल आर्मी डे भी सेलिब्रेट किया जाता है। नेक्स्ट हम बात करें कि territorial army का अब तक क्या-क्या इंपॉर्टेंट नोटेबल वर्क्स हैं एंड एंगेजमेंट है। तो सबसे पहले अगर हम बात करें तो 1965 का जो इंडो इंडो सॉरी 1962 का इंडो चाइना वॉर हुआ था उसमें पार्टिसिपेशन रहा किसका, territorial army का। उसके बाद में 1965 का इंडो पाक वॉर रहा उसमें पार्टिसिपेशन रहा। 1971 का इंडो पाकिस्तानी वॉर रहा उसमें पार्टिसिपेशन रहा। इसके अलावा श्रीलंका में जो ऑपरेशन, ऑपरेशन पवन लॉन्च किया गया था उसमें पार्टिसिपेशन रहा।
पंजाब में ऑपरेशन रक्षक लॉन्च किया गया था। जम्मू एंड कश्मीर में ऑपरेशन राइनो लॉन्च किया गया। इसके अलावा अगर हम बात करें तो नॉर्थ ईस्ट में ऑपरेशन बजरंग लॉन्च किया गया था। इन सभी में इम्पोर्टेंट इंक्लूजन रहा है territorial army का। मींस जब जब इंडियन आर्मी को ज़रूरत पड़ी हमारी कंट्री के सॉवरेनिटी एंड सिक्योरिटी को प्रोटेक्ट करने के लिए, तो territorial army ने अपना इंपॉर्टेंट रोल प्ले किया है। अब हम बात कर लेते हैं कि कौन-कौन से नोटेबल मेंबर्स हैं जिन्होंने territorial army को ज्वाइन कर रखा है। तो इसमें सबसे पहले अगर हम डिस्कस करें तो सचिन पायलट, जिन्होंने 2012 में territorial army को ज्वाइन किया था और वो पहले हमारे इंडिया के फर्स्ट यूनियन मिनिस्टर बने थे जो जिन्होंने territorial army को ज्वाइन किया। अनुराग ठाकुर ने ज्वाइन कर रखा है, कपिल देव ने ज्वाइन कर रखा है। इसके अलावा के पी सिंह देव, मोहनलाल जो साउथ के एक एक्टर हैं, और एम एस धोनी जिनकी तो ट्रेनिंग के वीडियोस भी आपने देखे होंगे कि territorial army को उन्होंने ज्वाइन किया और अच्छे से जो ट्रेनिंग होती है उन सारे प्रोसीजर को भी उन्होंने कंप्लीट किया। तो ये कुछ बेसिक फैक्ट्स हैं territorial army से रिलेटेड और इन सभी पर्सनैलिटीज़ को देख करके आपको लगता होगा कि हमारे जो सिविलियन लोग हैं वो ईजिली territorial army को ज्वाइन करके आर्मी का एक इंटीग्रेटेड फॉर्म में पार्ट बन सकते हैं। Okay, thank you.